हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे Glance Academy चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम UP Junior शिक्षक भर्ती 2021 के लिए टॉप मोस्ट एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित में से कौन से ग्रह आंतरिक ग्रह हैं? मंगल, बृहस्पति, शुक्र, बुध। उपयुक्त के आधार पर सही विकल्प का चयन करें। इसका आंसर है सी, एक तीन चार। सौर मंडल में सूर्य की तरफ से प्रथम चार ग्रहों यथा जैसे बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल को आंतरिक ग्रह या पार्थिव ग्रह कहा जाता है और शेष सभी ग्रहों को बाह्य ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट स्लाइड। क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं पृथ्वी एवं सूर्य के बीच, बुध एवं शुक्र के बीच, मंगल एवं पृथ्वी के बीच, मंगल एवं बृहस्पति के बीच, यूरेनस एवं नेपच्यून के बीच। इसका आंसर है सी, मंगल एवं बृहस्पति के बीच क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं। क्षुद्र ग्रह ऐसे खगोलीय पिंड होते हैं जो आकार में छोट ग्रहों से छोटे और उल्का पिंडों से बड़े होते हैं। नेक्स्ट स्लाइड। सौर कलंक सूर्य के चमकदार हिस्से के परिप्रेक्ष्य में काले नजर आते हैं। क्यों? तापमान में कमी के कारण, गुरुत्वाकर्षण में कमी के कारण, नाभिकीय अभिक्रिया में कमी के कारण, उपयुक्त सभी के कारण। इसका आंसर है ए, तापमान में कमी के कारण। सौर कलंक सूर्य के चुंबकीय क्षेत्र में बाधा या गड़बड़ी के कारण उत्पन्न होते हैं और सूर्य के चमकदार हिस्से के सापेक्ष काले नजर आते हैं। ये इसलिए काले दिखाई देते हैं क्योंकि ये सूर्य की सतह के अन्य भागों की तुलना में ठंडे होते हैं। इनका केंद्रीय तापमान फोटोस्फीयर की तुलना में बहुत कम होता है। नेक्स्ट स्लाइड। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन 21 जून होता है। दक्षिणी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन 22 दिसंबर होता है। 23 मार्च को दिन और रात बराबर होते हैं। उपयुक्त में से सही कथन है कौन सा है? इसका आंसर है ए और ए है, एक और दो। 21 जून को सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर लंबवत होती हैं, इसलिए दिन उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा होता है। इसी प्रकार 22 दिसंबर को सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत चमकती हैं, इसलिए दक्षिणी गोलार्ध का यह सबसे बड़ा दिन होता है। 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य की स्थिति विषुवत रेखा पर लंबवत होती है, इसलिए 21 मार्च और 23 सितंबर को दिन और रात बराबर होते हैं। नेक्स्ट स्लाइड। निम्नलिखित में से कौन सा पृथ्वी का परिक्रमण गति का परिणाम है? सूर्योदय एवं सूर्यास्त का होना, ऋतु परिवर्तन, दिन एवं रात होना, उपयुक्त सभी। इसका आंसर है बी, ऋतु परिवर्तन होना। पृथ्वी 365 दिन और 6 घंटे में सूर्य का एक परिक्रमण या चक्कर लगाती है, इसी को पृथ्वी का परिक्रमण कहते हैं। जबकि 24 घंटे में एक बार इसे अपने अक्ष पर घूम जाने को पृथ्वी का घूर्णन कहा जाता है। इसमें होता है सूर्यास्त एवं सूर्योदय, दिन एवं रात का चक्कर पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण होता है। नेक्स्ट स्लाइड।
निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? चंद्र ग्रहण में चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच आ जाता है। यह केवल पूर्णिमा को ही हो सकता है। प्रत्येक पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण नहीं होता है। सूर्य ग्रहण केवल अमावस्या को हो सकता है। इसका आंसर है ए। अपनी परिक्रमण गति के क्रम में जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच, पृथ्वी है सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है, तब चंद्रमा सूर्य पर प्रकाश नहीं पहुंच पाता है और चंद्रग्रहण लग जाता है। नेक्स्ट स्लाइड। निम्न में से किस महाद्वीप की मुख्य भूमि से कर्क, विषुवत और मकर तीनों रेखाएं गुजरती हैं? एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका। इसका आंसर है बी, अफ्रीका से। अफ्रीका महाद्वीप की मुख्य भूमि से होकर कर्क रेखा, विषुवत रेखा और मकर रेखा तीनों ही गुजरती हैं। नेक्स्ट स्लाइड। निम्न में से कौन सा समूह पृथ्वी के स्थल मंडल का निर्माण करता है? भूपर्पटी और ऊपरी मेंटल, भूपर्पटी और क्रोड, ऊपरी और निम्न मेंटल, मेंटल और क्रोड। इसका आंसर है ए, भूपर्पटी और ऊपरी मेंटल। नेक्स्ट स्लाइड। अत्यधिक हिमाच्छादन के कारण निम्न में से किसे महान हिमयुग की संज्ञा दी गई है? इयोसीन युग, होलोसीन युग, प्लीस्टोसीन युग, इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, प्लीस्टोसीन युग। पृथ्वी पर अत्यधिक हिमाच्छादन के कारण प्लीस्टोसीन युग को महान हिमयुग की संज्ञा दी गई है। यह लगभग 10 लाख वर्ष पूर्व शुरू हुआ था। इस काल में लगभग सभी महाद्वीपों में ग्लेशियरों का निर्माण हुआ। नेक्स्ट स्लाइड। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। क्षारीय लावा अत्यंत गाढ़ा होता है। अम्लीय लावा ज्वालामुखी शंकु का निर्माण करता है। उपर्युक्त में से सही कथन है। इसका आंसर है बी, केवल दूसरा सही कथन है। क्षारीय लावा अत्यधिक गर्म गर्म प्रकृति में अत्यंत तरल अवस्था में होता है। उद्गार के बाद ये दूर तक पतली परतों में फैल जाता है। इसके विपरीत अम्लीय लावा जो है अत्यधिक गाढ़ा होता है, जो प्रवाह के बाद खड़ी ढाल वाला ज्वालामुखी शंकु का निर्माण करता है। नेक्स्ट स्लाइड। निम्न में से किसका निर्माण निक्षेपण क्रिया के परिणाम स्वरूप होता है? लैपीज, यू आकार की घाटी, स्टेलेक्टाइट, स्टेलगमनाइट। इसका आंसर है डी, स्टेलेगमनाइट। नेक्स्ट स्लाइड। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। ग्रेनाइट एक रूपांतरित शैल है, इसमें जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। उपर्युक्त में से सही कथन है। इसका आंसर है बी, केवल दूसरा सही कथन है। ग्रेनाइट एक आग्नेय शैल है।
शैल तीन प्रकार के होते हैं, जो है आग्नेय, अवसादी और कायांतरित या रूपांतरित, जिसका निर्माण ज्वालामुखी से निकलने वाले मैग्मा से होता है। आग्नेय शैल में जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट स्लाइड। भूकंप आने के दौरान किसी स्थान पर सर्वप्रथम पहुंचती है? भूकंप किस स्थान पर सर्वप्रथम पहुंचती है? पी तरंग के रूप में, एस तरंग के रूप में, एल तरंग के रूप में, तीनों एक साथ पहुंचती है। इसका आंसर है ए, पी तरंग के रूप में सबसे पहले पहुंचती है। भूकंप आने पर तीन प्रकार की भूकंपीय तरंगें उत्पन्न होती है, प्राइमरी यानी पी तरंगे, सेकेंडरी यानी एस तरंगे और लेव या यल तरंगे। इनमें से पी तरंगों की गति सबसे तेज होती है और किसी स्थान पर सर्वप्रथम पी तरंगे पहुंचती हैं। नेक्स्ट स्लाइड। निम्न में से कौन सा वलित पर्वत नहीं है? इंडीज, रॉकीज, एटलस, अरावली। इसका आंसर है डी, अरावली। जब पृथ्वी की दो प्लेटों के टकराने से उनमें परस्पर वलन पड़ता है तो वलित पर्वतों का निर्माण होता है, जैसे इंडीज, रॉकीज, एटलस और अरावली एक घर्षित पर्वत है। नेक्स्ट स्लाइड। निम्नलिखित में से पृथ्वी की सतह पर तापमान के वितरण को कौन से कारक नियंत्रित करते हैं? पृथ्वी का ऊष्मा बजट, अक्षांश, समुद्र से दूरी, महासागरीय लवणता। इसका आंसर है सी, एक दो तीन। नेक्स्ट स्लाइड। तुंगिया किस देश के स्थानांतरित कृषि का नाम है? म्यांमार, जावा, श्रीलंका, थाईलैंड। इसका आंसर है ए, तुंगिया म्यांमार की स्थानांतरित कृषि का नाम है। श्रीलंका में इसे चिन्ना कहा जाता है और जावा के स्थानांतरित कृषि का नाम हुमा है। थाईलैंड के स्थानांतरित कृषि का नाम तमाराई है। नेक्स्ट स्लाइड। लौह अयस्क उत्पादन के लिए प्रसिद्ध इटाबीरा पहाड़ी किस देश में स्थित है? ऑस्ट्रेलिया, स्वीडन, रूस, ब्राजील। इसका आंसर है डी, ब्राजील। इटाबीरा पहाड़ी क्षेत्र ब्राजील के मिनास गिरास प्रांत में स्थित है, जो कि लौह अयस्क उत्पादन के लिए प्रसिद्ध स्थान है। ऑस्ट्रेलिया का पिलबारा, स्वीडन का किरुना, रूस का टूला अन्य प्रसिद्ध लौह अयस्क के उत्पादक क्षेत्र हैं। नेक्स्ट स्लाइड। विश्व में कोयला भंडारण भंडारण एवं उत्पादन के संबंध में क्या सत्य है? विश्व में संयुक्त राज्य अमेरिका में कोयले का सर्वाधिक भंडार स्थित है। विश्व में कोयले का दूसरा सर्वाधिक भंडार रूस में स्थित है। चीन में विश्व का विश्व में सर्वाधिक बड़ा कोयला उत्पादक देश है। इसका आंसर है डी, एक दो तीनों ही सही हैं।
चीन का शांसी, जियांग एवं हेनान प्रांत प्रमुख कोयला उत्पादक क्षेत्र हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में अपलेशियन पर्वतीय क्षेत्र में, प्रशांत तटीय एवं खाड़ी क्षेत्र में कोयला के महत्वपूर्ण भंडार पाए जाते हैं। नेक्स्ट स्लाइड। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र चलवासी पशुचारण के लिए प्रसिद्ध नहीं है? दक्षिणी पश्चिमी एशिया, उत्तरी अफ्रीका, दक्षिणी पूर्वी एशिया, टुंड्रा। इसका आंसर है सी, दक्षिणी पूर्वी एशिया। चलवासी पशुचारण उन क्षेत्रों में किया जाता है जहां जलवायु उष्ण एवं शुष्क हो, कृषि के लिए अनुकूल नहीं होते हैं और वहां पर पशुपालन का कार्य किया जाता है। मध्य एशिया, दक्षिणी पश्चिमी एशिया, उत्तरी अफ्रीका और टुंड्रा। चलवासी पशुचारण को चार भागों में बांटा गया है। नेक्स्ट स्लाइड। खनिज क्षेत्र और देश दिया, इसको सुमेलित करना है। बरगन पहाड़ी कुवैत में स्थित है। हीरेन तेल का क्षेत्र जो है सऊदी अरब में है और अबादान ईरान में है। समारिंदा इंडोनेशिया में है। इसका आंसर है ए, एक दो तीन चार सभी सुमेलित हैं। Next slide. Trans Canadian Pacific rail मार्ग किन दो शहरों को जोड़ता है? हैलीफैक्स एवं प्रिंस रूपर्ट को, वैंकूवर एवं हैलीफैक्स को, सेंट जॉन्स एवं प्रिंस रूपर्ट को, सेंट जॉन्स एवं वैंकूवर को। इसका आंसर है डी, सेंट जॉन्स एवं वैंकूवर को। कनाडा में दो पार महाद्वीपीय रेल रेल मार्ग हैं। पहला है ट्रांस कनाडियन पैसिफिक रेल मार्ग जो कि सेंट जॉन्स से वैंकूवर तक जाता है और दूसरा है कैनेडियन नेशनल रेल मार्ग जो कि हैलीफैक्स से प्रिंस रूट तक जाता है। नेक्स्ट स्लाइड। सू नहर का निर्माण किन दो झीलों के मध्य किया गया है? सुपीरियर तथा ह्यूरान के मध्य, इरी एवं इरी और ओंटारियो के मध्य, इरी एवं ह्यूरान के मध्य, सुपीरियर एवं मिशिगन के मध्य। इसका आंसर है ए, सुपीरियर एवं ह्यूरान के मध्य। संयुक्त राज्य अमेरिका में मीठे पानी की पांच झीलें हैं जो हैं ये Superior, Huron, Michigan, Erie, Ontario. Superior Superior और ह्यूरान झील को जोड़ने वाली नहर है सू नहर। इरी और ह्यूरान को जोड़ने वाली नहर है इरी और ओंटारियो और इरी को जोड़ने वाली नहर है वेलैंड। नेक्स्ट स्लाइड। अफ्रीका महाद्वीप में जाम्बिया का ब्रोकन हिल किस खनिज के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? सोना, चांदी, तांबा, क्रोमियम। इसका आंसर है सी, तांबा। अफ्रीका महाद्वीप में तांबे की सबसे महत्वपूर्ण पेटी कांगो में जादो जादोत विलो से लेकर जाम्बिया के ब्रोकन हिल तक फैली है। नेक्स्ट स्लाइड। स्थान दिया हुआ है और उद्योग, इसको मिलान करना है।
म्यूनिख रसायन के लिए है, न्यूकैसल जलयान के लिए है और ल्यूबेक ऑटोमोबाइल के लिए है, ब्रैडफोर्डे लौह इस्पात के लिए है। इसका आंसर है डी, एक दो चार तीन। म्यूनिख जो है जर्मनी का है, ब्रिटेन का न्यूकैसल है, ब्रैडफोर्ड जर्मनी का ल्यूबेक ऑटोमोबाइल उद्योग है। नेक्स्ट स्लाइड। मांस मंडी के लिए प्रसिद्ध वामेम तथा टाउन्सविले किस देश में स्थित है? England, Germany, Argentina, Australia. इसका आंसर है डी, ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया की विश्व प्रसिद्ध मांस मंडी बावेम तथा टाउन्सविले हैं। नेक्स्ट स्लाइड। ओरिएंट एक्सप्रेस रेलमार्ग किस महाद्वीप में स्थित है? उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, यूरोप, अफ्रीका। इसका आंसर है सी, यूरोप में। ओरिएंट एक्सप्रेस रेलमार्ग यूरोप महाद्वीप में स्थित है, जो कि पेरिस एवं इस्तांबुल शहर को आपस में जोड़ता है। ट्रांस इंडियन रेलमार्ग दक्षिण अमेरिका में स्थित है, जो कि वालपरेजो एवं ब्यूनस आयर्स को आपस में जोड़ता है। Next slide. Thanks for watching friends.